अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम बात करने वाले हैं कुछ स्टूडेंट्स के रिगार्डिंग। जैसे आपको पता है कि बाइनवल का एग्ज़ाम जो है वो ख़त्म हो गया, अब उनका रिज़ल्ट जो है आना बाकी है, तो वो कब आ जाएगा मैं आपको वो भी बता दूंगा। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूंगा कि जितने भी स्टूडेंट यूएफएम के अंडर आते हैं उनको करना क्या है। और साथ ही साथ एक नोटिफिकेशन जारी हो गई है JKBOSE के ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि आप अभी देख रहे हो, तो मैं आपको वो नोटिफिकेशन भी दिखा दूंगा। सबसे पहले जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है किसी भी रिगार्डिंग तो आप मुझे मैसेज करके बता सकते हो, तो मैं आपको वो दूर कर सकता हूँ। सबसे पहले हम ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर एक करेक्शन सर्टिफिकेट यानी करेक्शन स्लिप जिसको आप कहते हो, उसकी नोटिफिकेशन जो है वो जारी की गई है। और जो ये पता है आपको माइनर करेक्शन जो स्लिप होती है इसका मतलब क्या होता है, मैं आपको सबसे पहले ये पीडीएफ दिखा दूंगा। देखो, इसमें से जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं जिनको अगर समझ लो कि आपका जब आपने एग्ज़ाम फार्म भरा है 10th class का, उस टाइम क्या हो गया, आपने 10th class में आपको ये ख्याल नहीं रहा कि मैं जो है मैं मैं लिख रहा हूँ मोहम्मद, या पहले कोई ऐसा कास्ट में लिख रहा हूँ जिसकी स्पेलिंग जो है वो डबल ई आर ई है, डबल एस आर ई है, या फिर आई यहाँ पर मिसिंग है, या फिर कोई ऐसा वर्ड जो आपको <clears throat> आधार कार्ड पे कुछ और है, यहाँ पर 12th के मार्क्स कार्ड पर कुछ हो या डीओबी पर कुछ और है। अब उसके लिए उन्होंने एक नोटिफिकेशन निकाली है। तो फ़िलहाल के लिए नोटिफिकेशन उनके लिए जो जिन्होंने ऑलरेडी इसके लिए अप्लाई किया था। लाइक मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम से समझा दूंगा। देखो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर एक नाम है मेंशन, ठीक, नाम जो मेंशन है यहाँ पर देखो, यहाँ पर है J A G J A T Jagjit, और यहाँ देखो इसका करेक्शन हो गया J A J J A G J I T, यानी कि जगजीत वो भी है लेकिन स्पेलिंग हो गई है इसको चेंज। इसका मतलब ये है कि अगर आपको भी, चाहे आप कास्ट बेस्ड हो, चाहे आप रिलीजियस बेस्ड हो, चाहे आप पेरेंटेज बेस्ड हो, चाहे आपको कोई नेम एड्रेस वगैरह जो है, या फिर कोई और प्रॉब्लम आ रही है, जैसे आपको किसी कागज़ पर कोई और नाम है, यहाँ पर कोई और नाम है, यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो। फ़िलहाल जब आप एडमिशन करोगे, अगर समझ लो अभी 10th में हो आप, तो मैं चाहता हूँ कि आप पहले चेक कीजिए मैंने फॉर्म क्या भरा है, उसमें नाम गलत मत है, पेरेंटेज गलत मत है, तो ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाएगी आगे। फ़िलहाल जिनको हो गई है अब उनके लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन हो गई है, उनको फाइनलाइज हो गया, उनका जो है वो चेंज हो गया। अगर आपको चेंज करना है तो आपको डायरेक्टली जाना होगा, अपने डिस्ट्रिक्ट में एक बोर्ड पड़ता है जिसका नाम है JKBOSE बोर्ड, अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, वहाँ पर जाना पड़ेगा, वो आपको समझा देंगे कौन से डॉक्यूमेंट्स लाने हैं, तो फिर आपके लिए ऐसी ही पीडीएफ आ जाएगी जैसे इनको आ गई है। ठीक, ये था पहला। दूसरी भी यहाँ पर माइनर करेक्शन स्लिप है, यहाँ पर देख सकते हो ये दोनों सेम ही है, लेकिन इसमें कुछ बच्चे हैं, लेकिन इसमें और एक बच्चे हैं। ठीक, चलो जी देखते हैं और आ, कोई नोटिफिकेशन मत आ गई है। यहाँ पर नोटिफिकेशन यूएफएम की नोटिफिकेशन है, यूएफएम यानी कि अनफेयर मीन्स। ठीक, अनफेयर मीन्स मतलब कि जब आपने एग्जाम दिया है, during exam in your exam halls your behaviour is different, that is why The JKBOSE releasing a number of roll numbers that rectify the who is student whose misbehaviour or like हो जिन्होंने जो है वो केस हो गया है या फिर कोई प्रॉब्लम हो गई, तो वही यहाँ पर उन्होंने डायरेक्टली बता दिया है कि आप वहाँ पर जाके वो करेक्ट कर सकते हो। ठीक, फिलहाल के लिए अगर आपको इसमें रोल नंबर है that means you can go, तो JKBOSE ऑफिस यहाँ पर बिमना जा सकते हो। अगर आप जम्मू से कश्मीर से हो तो बिमना जाओ, जो कि कश, कश्मीर के श्रीनगर में पड़ता है। अगर आप रिहारी यानी कश्मीर जम्मू से हो तो you can go to the Rehari colony for further information. ठीक, तो पहले रोल नंबर चेक कीजिए, उसमें मत है। ठीक, सेकंड थिंग यहाँ पर JKBOSE की नोटिफिकेशन जो है यहाँ पर आ गई है। यहाँ पर जे 10th क्लास की डेट शीट वगैरह, ये यहाँ पर आपको इस पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। अब रहा सवाल मेन मकसद पर, जो कि मैं बताने वाला हूँ कि 10th, 11th और 12th। कल कोई कह रहा था कि पहले 12th का रिजल्ट आ जाएगा, 12th का नहीं आ जाएगा, लिख लो मेरी बात। पहले आ जाएगा Class 10th का रिजल्ट, उसके बाद 12th का रिजल्ट, उसके बाद 11th। देखो ये मेरे, मेरे पास अगर कुछ अथॉरिटी होती तो मैं आपको अभी बता दूंगा, बता दूंगा कि आप पास हो गए, लेकिन I can not do anything because यहाँ पर मैं सबसे पहले बता दूंगा आपका जो एफ की नोटिफिकेशन वो तो रिलीज़ हो गई, बट आपका जो रिज़ल्ट आने वाला है वो आपको नवंबर में आ जाएगा। ये समझ लो क्योंकि 28 तक आपको इंटरनल एक्सटर्नल देने पड़ेंगे, उसके जो अवार्ड्स वगैरह जो कुछ ऐसे स्कूल हैं जिन्होंने नहीं दिए, इसका मतलब आपको भी वेट करना पड़ेगा। अब आपका जो एग्ज़ाम होने वाला, सॉरी आपका जो रिज़ल्ट आने वाला है वो नवंबर के पहले वीक में आ जाएगा। तो समझ लो कि नवंबर के लगभग 10 7 6 5 के बीच में ही आ जाएगा। और जब आ जाएगा इन्फॉर्मेशन आपको हर किसी प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगी, लेकिन मैं भी आपको दूंगा इन्फॉर्मेशन इंशाल्लाह अपनी यूट्यूब चैनल पे। फिलहाल के लिए अगर आप कोई कन्फ्यूजन है आपको तो मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। और सिलेबस मैं आपको डिस्कस करके दूंगा इंशाल्लाह। 10th क्लास का सिलेबस जो 24 में आने वाला है, 25 में आने वाला है, फिर 10th, फिर 11th, इसी तरीके से सबको इंशाल्लाह मैं बता दूंगा पैटर्न वगैरह। ठीक, फिलहाल के लिए छोटा सा वीडियो था, अगर पसंद है लाइक शेयर ज़रूर करना। दीजिए इजाज़त, अल्लाह।